हेलो फ्रेंड्स वर्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल कैजवल लाइफस्टाइल मैं हूँ आपकी दोस्त भावना कारकी सो फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे कि घर में जटपट पनीर कैसे बनाया जाए गर का पनीर शुद्ध भी होता है और इसे बनाना बहुत आसान भी है और दोस्तों आपको मालूम होगा कि बजार के पनीर को सेटरक ऐसे डाल करके बनाया जाता है जो कि हमारी हल्थ के लिए उतना बैतर नहीं है जितना की घर का बना हुआ पनीर फायदेवन होता है सो फ्रेंट्स यहाँ पर लगबग मैंने दो लीटर दूद को बॉल करने के लिए रख दिया है जब दूद में उबाल आने लगे तो उसे कर्ची से हिलाएं ताकि उसमें मलाई ना जमे दूद को हमें कम से कम 5-10 मिनट तक अच्छे से उबालना है दूद के अच्छे से उबल जाने के बाद यहाँ पर मैं लगबग 2 लीटर दूद में 3 निम्बू का रस डाल रही हूँ जिससे की दूद अच्छे से फट जाए यदि आपका दूद फट नहीं रहा है तो इसके दो कारण हो सकते हैं या तो आपने दूद को अच्छे से बॉइल नहीं किया है या फिर दूसरा कारण या तो आपने निम्बू के मातरा कम डाली है निम्बू का रस डालने के बाद दूद को अच्छे से हिलाए ताकि दूद अच्छे से फट सके आप चाहें तो दूद को फाड़ने के लिए वैनिकर का इस्तमाल भी कर सकते हैं इस तरीके से फटे हुए दूद में पानी बिल्कुल अलग दिखना चाहिए दूद को अच्छे से चलाते रहें आप देखेंगे कि दूद से पनीर बिल्कुल अलग हो चुका है दूद अच्छे से फट जाए तो गैस को आफ कर दें और इसे थंडा होने के लिए छोड़ दें यहाँ पर हमारा फटा हुआ दूद पूरी तरह से थंडा हो चुका है अब हमें क्या करना है इसको चानना है यहाँ पर मैंने पनीर को छानने के लिए पनीर स्टेंड का इस्तमाल किया है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप कौटन के कपड़े से भी छान सकते हैं और यदि आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका लेंक में अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दोंगी यह एमेजॉन में इजिली अवेलेबल हो जाता है पनीर शनने के बाद जो यह पानी बचा है आप इसको बिल्कुल भी नहीं पेकेगा इसको पीने के बहुत सारे फायदे हैं पहला यह हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है दूसरा इम्म्यूनिटी को भी बूस्ट करता है तीसरा डिहाइडरेशन को दूर करने में मदद करता है और चवधा सोर नैक्स स्वेलिंग को भी दूर करता है आप इसे ठंडा करके शकर या गूर डाल करके पी सकते हैं यह पीने में भी टेस्टी लगता है अब हम इस बचे हुए खोए को ठंडे पानी से वाश करेंगे ताकि इसमें मौजूर जो निम्मू की खटास है वो चली जाए अब हमें इसे अच्छे से प्रेस करना है ताकि इसमें बचा हुआ पानी अच्छे से निखर जाए अब हमें एक हॉलो स्पेस वाले दूसरे बरतन को लेना है और उसके उपर इसे स्टैंड को रखना है और इसे अच्छे से प्रेस करते हुए एक भारी बरतन इसके उपर रख देना है ताकि ये और अच्छे से इसमें से पानी निखर जाए हमे राद बर के लिए इस पनीर को सेट होने के लिए छोड़ देना है यहां पर हमारा पनीर set हो चुका होगा, आप हम इसे open करके देख लेते हैं हमारा पनीर काफी spongy बना है, अब हम इसे मन चाही shape में cut कर लेंगे तो हमारा पनीर बन करके ready है तो friends देखा आपने पनीर बनारा कितना easy है अगली बारी आप भी घर में पनीर जोरूर बना के देखिएगा इस पनीर से आप मन चाही लिशेस बना सकते है फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें सो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में फिर कुछ नहां लेकर है सब तक के लिए बाबाई, टेक केर